Subscribe now and press the bell icon.
नमस्कार। हमारे YouTube channel L S technology education पर आपका स्वागत है। और दोस्तों, जैसा कि आज आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, हमारे पास डिज़ाइन है। इस डिज़ाइन की पूरी डिटेल मैं आपको बताऊँगा और इसमें हमने क्या-क्या रखा है देख लें एक बार आप। तो दोस्तों बात कर लेते हैं डिज़ाइन की। तो डिज़ाइन हमने रखा है बत्तीस बाई बत्तीस फीट में, बिल्कुल जो है दोनों साइड से इसकी दीवारें सेम रहेगी। और दीवारों का जो साइज है वो हमने नौ इंच रखा है, अंदर की दीवारें चार इंच रखी है। छत हमने यहाँ पे ग्यारह फीट पे डाली है और सिंगल जो है ग्राउंड फ्लोर में इसको बनाया है। आप देखना चाहें इसको देख सकते हैं यहाँ से। और अंदर का पोर्शन कैसा होगा वो मैं आपको बताऊंगा। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लें। और दूसरी बात, हमारी एक वेबसाइट है L S W W W dot L S home tech dot com, जिसपे मैं टेक्नोलॉजी और एजुकेशन रिलेटेड जो हमारे आर्टिकल है वो लिखता हूँ। कुछ आपको किसी भी टॉपिक पर जानकारी लेनी तो आप मेरी वेबसाइट से ले सकते हैं। और आइए बात कर लेते हैं इस डिज़ाइन की। तो दोस्तों ग्राउंड फ्लोर का आप ये यहाँ से देख ले फ्रंट। तो चलिए मैं यहाँ से आपको इसके अंदर क्या-क्या बनाया है हमने वो दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पे देख लें एक बार। यहाँ पे जो हमारा डिज़ाइन है दोस्तों देखिए ये रहेगा। इसके अंदर बत्तीस बाई बत्तीस फीट के अंदर हमने क्या-क्या डिज़ाइन किया है वो आप देख सकते हैं। यहाँ पे इसके अंदर मैं आपको बता दूं, देखिए दो बेडरूम है, एक आपका स्टडी रूम है, एक लिविंग रूम है, किचन है, हॉल है, टॉयलेट बाथरूम है। सारी चीज़ें, सारी फैसिलिटी आपको बत्तीस बाई बत्तीस फीट के में मिल जाएंगी। वो मैं बताऊंगा कि साइज क्या-क्या है, किस-किस चीज़ का क्या-क्या साइज है। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं फ्रंट की। यहाँ से हमारा फ्रंट है, हमारे घर का जो मेन एंट्रेंस डोर ये रहेगा। यहाँ पे जो देख रही है हमने पाँच फीट का रखा है, जो इस साइड वाला डोर है वो चार फीट का रखा है। तो यहाँ से जो मेन एंट्रेंस डोर हुआ। उसके बाद जैसे आप मेन में एंट्री करते हैं, यहाँ पे हमने मेन एंट्री करते हैं, यहाँ पे हमने सीढ़ियाँ रखी, सवा तीन फीट की हमने सीढ़ियों की चौड़ाई रखी है, यानी जो टोटल है साढ़े छः फीट में इसका जो गैप रखा है। और यहाँ से आपकी घुमावदार सीढ़ियाँ ऊपर जाएंगी यहाँ से। उसके बाद सीढ़ियों के साथ हमने यहाँ पे किचन रखा है आठ बाई आठ फीट के अंदर, जो कि काफ़ी अच्छा है। आप देख लें एक बार यहाँ से। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से आप जो किचन है देख लें, ये हमारी यहाँ से आठ बाई आठ की जो किचन है ये। उसके बाद किचन के साथ ही मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे हमारा जो एक दरवाज़ा अंदर से ये स्टोर रूम हमने बना दिया है। ये साढ़े पाँच बाई आठ फीट के अंदर जो है हमने इसको बना दिया है स्टोरेज एरिया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपका एक रूम हो जाएगा बारह बाई दस का, जो कॉर्नर पे है बारह बाई दस का रूम है ऊपर। और उसके बाद इस कॉर्नर पे भी, दोनों कॉर्नर पे बारह बाई दस के रूम है एक एक। और बीच में जो जगह बचती है वो हमने यहाँ पे सात बाई पाँच फीट का जो है हमारा बाथरूम रखा है सात बाई पाँच फीट के अंदर। और पीछे जो एक डक्ट रखा है हमने लगभग अढ़ाई फीट बाई पाँच फीट का, यहाँ से हमारा जो डक्ट रखा ऊपर से हवा का जो फ्लो आपके पूरे घर में यहाँ से बना रहेगा। ऊपर से हमने इसको खुला छोड़ दिया। अब मैं आपको दिखाऊँगा कि यहाँ पे जो एक रूम है, हमने यहाँ पे एक स्टडी रूम डिज़ाइन किया है, ये देख लिया यहाँ पे। इसके अंदर जो मैं दिखाता हूँ, यहाँ पे टेबल, चेयर और जो यहाँ पे जो कुछ एक बुक्स रखी है यहाँ पे देखें, ये ये हमने स्टडी जो है स्टडी के लिए एक डिज़ाइन रूम बनाया, दस बाई आठ फीट के अंदर ये रूम होगा। आपके बच्चे वगैरह हैं तो यहाँ पे बैठ के आराम से पढ़ सकते हैं। ये हमारा गेस्ट रूम यानी लिविंग रूम, आप as a living room use कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए इसके अंदर सोफा वगैरह और इसका एंट्रेंस दोनों तरफ से हमने कर दिया, हॉल के अंदर से भी और जो बाहर मेन स्ट्रीट है उसके अंदर से भी इसका कर दिया है। बात कर लेते हैं टॉयलेट बाथरूम की। दोस्तों देखिए हमने बाथरूम यहाँ से सेपरेट जो सेपरेट बाथरूम किया है और जो जो फ्रंट में है हमारा यहाँ पे, यहाँ से जो टॉयलेट बाथरूम को देखिए कंबाइन में दिखा देता हूँ यहाँ पे। ये देखिए हमारा बाथरूम और टॉयलेट कंबाइन है यहाँ ये हमने आउटसाइड कर दिया, यहाँ से बाहर से ही आप आते जाते इसको यूज कर सकते हैं। अगर चाहे तो इसमें भी आप इंग्लिश सीट जो है लगवा सकते हैं। ये आपका बाथरूम अलग मैंने इसलिए दिया है ताकि इसको हर एक यूज कर सके, यहाँ भी आप यूज कर सकते, बनवा सकते हैं अगर चाहें तो। तो दोस्तों ये है हमारा देखिए डिज़ाइन आज का बत्तीस बाई बत्तीस फीट के अंदर देख रहे हैं आप। हॉल है, काफ़ी बड़ा हॉल है, डायरेक्टली बाहर से एंट्रेंस यहाँ से आपको मिल जाएगा रास्ता। और बात करते हैं अगर आपके पास कोई टू व्हीलर है पार्किंग, आप यहाँ से जो सीढ़ियाँ इसके नीचे पार्क कर सकते हैं। अगर आपके पास बाइक वगैरह है तो यहाँ पे आपको स्पेस मिल जाएगा पार्किंग का। अगर ब-, बड़ी गाड़ी की बात करें तो उसके लिए हमने स्पेस के अंदर नहीं छोड़ा है, क्योंकि जो हमारा प्लान था वो काफ़ी छोटा था और इसके ऊपर अभी हमने बनाया नहीं है। तो नेक्स्ट किसी वीडियो में मैं इसके ऊपर का डिज़ाइन भी आपको बना के दिखाऊंगा। तो दोस्तों ज़रूर बताएं आपको हमारा ये डिज़ाइन कैसा लगा। और बात कर लेते हैं फ्रंट वाल की, आप इस, इस टाइप का डिज़ाइन बना सकते हैं और भी काफ़ी सारे डिज़ाइन है वो भी आप बना सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का हमारा डिज़ाइन।
दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बाय रिक्वेस्ट आप इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर आप दबाएं ताकि हमारे द्वारा डाले जाने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।